हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने LG W11 Android mobile phone में आप जो है टच साउंड सेटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये टच साउंड सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये साउंड का, साउंड पे आपको इसे सिलेक्ट करना है। अब साउंड के इस पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये टच साउंड का, ठीक है। टच साउंड इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दिखाई देता है, इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये बटन आपका ब्लैक कलर में ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपकी टच साउंड सेटिंग इस तरीके से डिसेबल हो जाएगी, ठीक है। अब ये टच साउंड सेटिंग जो है ना डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको बता देता हूँ। आप अपने मोबाइल फ़ोन के अगर किसी भी पेज पे होंगे या फिर किसी भी एप्लीकेशन के अंदर होंगे, आप अगर किसी भी ऑप्शन को टच करेंगे ना तो कोई भी साउंड की आवाज़ नहीं आएगी, ठीक है। तो ये touch sound touch sound setting जो है ना डिसेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपकी ये सेटिंग, ठीक है, आपके LG W11 Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको ये टच साउंड सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है टच साउंड, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना वो आपको पूरा टाइप कर देना है इस तरीके से, तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पर आपको ना एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप सबसे ऊपर ये सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं ना तो आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे तो आपको नीचे ये ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं। जब ये ऑप्शन नीचे शो हो जाता है तो इसे आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है।